फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। आज वैकेंसी के बारे में जो हम बात करने वाले हैं वो IBPS clerk का जो Notification है वो आउट हो चुका है और कल से एक तारीख से आपके जो है फॉर्म फिल होने स्टार्ट हो जाएंगे। इस वीडियो में हम इसके प्रीलिम्स के syllabus के बारे में, मेंस के syllabus के बारे में, डीवी के बारे में, एग्ज़ाम सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, एज लिमिट और लिमिट जो आपकी सैलरी होती है वो क्या होती है, और टोटल वैकेंसी जो है अभी sixty six thousand five hundred plus vacancy है। आगे आशा हो आशा करते हैं कि और भी जो है वैकेंसी इंक्रीज़ होने के चांसेस है। तो अगर आप वीडियो पे न्यू विजिट कर रहे हैं, चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि इसके प्रीलिम एग्ज़ाम के बारे में अगर हम बात करते हैं तो ये रहा इसका प्रीलिम्स का syllabus. इसके अंदर जो है सेक्शन वाइज टाइम होता है बीस बीस मिनट का, एक घंटे का टोटल आपका एग्ज़ाम होगा। इसके अंदर आपकी इंग्लिश, न्यूमेरिकल एबिलिटी और रीजनिंग एबिलिटी आएगी। इंग्लिश जो होगी आपकी तीस नंबर की आएगी और न्यूमेरिकल एबिलिटी और आपकी रीजनिंग जो है आपकी पैंतीस पैंतीस नंबर की आएगी और पैंतीस ही मार्क्स होंगे। तो टोटल सौ क्वेश्चन होंगे, सौ मार्क्स के आपके होंगे। इसके अंदर आपका जो नेगेटिव है वो वन बाई फोर्थ होता है। इसके अंदर टीयर फर्स्ट के अंदर जो कैंडिडेट क्वालिफाई करते हैं वो जाते हैं मेंस के लिए, और मेंस में आपका जो syllabus है चार आपके सब्जेक्ट होते हैं, general awareness and financial awareness जो है आपका पचास क्वेश्चन आएंगे, पचास मार्क्स के, पैंतीस मिनट का उसके अंदर टाइम होगा आपको। और जनरल इंग्लिश जो आपकी चालीस मिनट की होगी, चालीस आपके सवाल होंगे और पैंतीस मिनट आपको मिलेंगे। रीजनिंग एबिलिटी पचास आपके सवाल होंगे, साठ मार्क्स के होंगे और पैंतालीस मिनट आपको मिलेंगे इसके अंदर। और जो मैथ है आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पचास सवाल होंगे, पचास नंबर के, पैंतालीस मिनट आपको मिलेंगे। दो सौ सवाल को सोल्व करने के लिए आपको दो घंटे चालीस मिनट यानी कि एक सौ साठ मिनट का समय मिलेगा। और इसके अंदर जो आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी वो वन बाई फोर्थ ही होगी। सॉरी। इसके बाद आपका डीवी होगा। डीवी के अंदर जो आपका ये ऑफिशियल नोटिस है, डीवी के अंदर आपके डॉक्यूमेंट चेक होंगे। इसके अंदर कोई भी इंटरव्यू नहीं होता है। इंटरव्यू ना होने के कारण जो है इसका सिलेक्शन प्रोसेस आप देख सकते हैं काफ़ी जल्दी हो जाता है, क्योंकि प्री होगा आपका, मेंस होगा, उसके बाद डायरेक्ट आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा और फिर आपका ज्वाइनिंग लेटर आ जाएगा। इसके अंदर आप देख सकते हैं ये जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो एक सात से इक्कीस सात तक यानी कि बीस दिन आपके, इक्कीस दिन आपके फॉर्म फॉर्म भरे जाएंगे। और जो फीस की डेट होगी वो भी सेम ही है। और अगस्त में आपकी प्रीलिम ट्रेनिंग हो जाएगी और अगस्त के अंदर ही आपका जो कॉल लेटर है प्रीलिम्स के वो आउट हो जाएंगे और ऑनलाइन एग्जामिनेशन जो होगा प्रीलिम्स का वो सितंबर में जो है शेड्यूल्ड किया गया है। उसी प्रकार से मेंस के एग्ज़ाम की अगर डेट देख लेते हैं तो अक्टूबर के मंथ में आपकी मेंस की डेट रखी गई है और प्रोविजनल अलॉटमेंट के लिए अप्रैल 2023 को इन्होंने माना है। अगर मैं बात करता हूँ इसकी सैलरी के बारे में तो clerk के अंदर आपकी जो सैलरी होती है वो आपकी तीस हज़ार प्लस सैलरी आपको मिल जाएगी। वहीं अगर हम बात करते हैं वैकेंसी के बारे में तो वैकेंसी अभी sixty six thousand five hundred plus है। आशा हो हर बार ही ये होता है कि जो बैंक की वैकेंसी है लास्ट टाइम पे जब कंप्लीट प्रोसेस होने वाला होता है तो इंक्रीज़ हो जाती है, तो ये आठ हज़ार प्लस जाने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो वैकेंसी आपकी इंक्रीज़ होंगी ज़रूर से ज़रूर। तो आप अगर इस फॉर्म को अगर फिल नहीं किया तो कल आप इस फॉर्म को फिल कर दीजिएगा अगर आप बैंकर बनना चाहते हैं तो। इसके अंदर मैंने आपको एज लिमिट के बारे में अगर मैं बात करता हूँ तो अगर आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है, 21 साल से ज़्यादा आपकी एज है तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अंदर आप ग्रेजुएट होने चाहिए, किसी भी स्ट्रीम से आप ग्रेजुएशन करे हों उससे फ़र्क नहीं पड़ता, आर्ट्स कॉमर्स साइंस, आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। सिंपल आप ग्रेजुएट हैं जब भी आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। syllabus की अगर मैं बात करता हूं तो syllabus इसका जो रीजनिंग के अंदर है वो बैंकिंग की रीजनिंग थोड़ी सी अलग होती है। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी कि मैथ आपका सिंपल होता है और भी ज़्यादा एसएससी के कंपेयर में, और आपकी इंग्लिश जो है वो ज़्यादातर जो होती है पैसेज बेस पर या फिर रोज़मर्रा की न्यूज़पेपर वाली इंग्लिश के इंग्लिश को इसके अंदर यूज किया जाता है। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।